Jamghat powered by Candid dusting powder and Mangaldeep. प्रार्थना की महक, प्रार्थना के बाद भी।
Candid dusting powder redness, irritation, sweat rash और फंगल इन्फेक्शन जैसे चार स्किन प्रॉब्लम्स का एक एक्सपर्ट सॉल्यूशन। अब रहो अनस्टॉपेबल कैंडिड डस्टिंग पाउडर के साथ।
एक बात बताइए देवेंद्र जी, आप सार्वजनिक जीवन में हैं, आपका, आपके पिताजी गंगाधर राव जी का, सबका एक ही पार्टी का जनसंघ और संघ का आधार रहा, तो आपको वो टेंशन नहीं है कि मेरी पार्टी बदली या विचारधारा बदली,
प्रार्थना की महक प्रार्थना के बाद भी।
पर ये जो नए-नए दोस्त हैं आपके, जैसे Ajit Pawar, आपकी वो क्लिप चलती है, अजीत दादा चक्की पीसिंग, अब तो कहाँ दे धड़ाधड़ क्लीन चिट मिल रही है अजीत दादा को।
नहीं देखिए, आज नहीं मिली है, मैं आपको जानकारी के लिए बताता हूँ। ये जो सिंचाई घोटाले के सारे आरोप मैंने लगाए थे 2010-11 में लगाए थे।
जी,
एक विधायक था मैं और उस समय मैंने लगाए थे, और मेरे आरोप जब उसकी जांच हुई तो कई आरोप सही पाए गए।
सिंचाई घोटाला हुआ था महाराष्ट्र में।
हाँ हाँ हाँ, कई दर्जनों दर्जनों सीनियर इंजीनियर्स, चीफ इंजीनियर के स्तर के, एग्जीक्यूटिव इंजीनियर के स्तर के, ये सारे दोषी पाए गए।
हम्म
कुछ लोगों का सस्पेंशन हुआ, कुछ नौकरी से हटाए गए, कुछ लोगों को चार्जशीट हुआ और कुछ लोग कन्विक्ट भी हुए, एक्चुअल कन्विक्शन भी हुआ इस मामले में।
हम्म
लेकिन ये सारी, और इसका फ़ायदा क्या हुआ, तो उसके बाद वो जिस प्रकार से करप्शन करते थे, एस्टिमेट का घोटाला करते थे, टेंडर का घोटाला करते थे।
मंत्री की जानकारी के बगैर?
नहीं, मैं वही कह रहा हूँ कि देखिए, अभी हमने तो मंत्री के ऊपर आरोप लगाया था, मैं झूठ क्यों बोलूँ? या फिर जिस प्रकार से पोस्ट टेंडर अपडेशन करते थे और जो हाई टेंडर उसको लो दिखाते थे, ये सारी चीज़ें बदली, इस पे नए कानून बने, नए रूल्स बने, तो ये सारी चीज़ें बदली, सुधार भी हुआ। उस समय हमने कहा था कि ये सब अजीत दादा मंत्री है और इनके आशीर्वाद से हो रहा है, ये हमने कहा था।
हम्म जी।
उसकी जब जांच हुई तो जांच में जितनी चार्जशीट हुई, एक चार्जशीट में एजेंसीज ने कहा था कि अभी तक हमको Ajit Pawar या सुनील तटकरे का रोल मिला नहीं है, लेकिन हम जांच कर रहे हैं और अगर रोल मिलेगा तो हम सप्लीमेंट्री चार्जशीट रखेंगे। और ये कब रखी थी? सात आठ साल पहले, दस साल पहले, आठ नौ साल पहले।
हम्म
तो अभी तक सारी चार्जशीट्स हुई है और किसी भी चार्जशीट में इनका रोल ये डिफाइन नहीं किया गया है, या ये नहीं कहा गया है कि इनके कारण हुआ या इनकी सीधी रिस्पॉन्सिबिलिटी है, ये कहीं पर भी चार्जशीट में नहीं कहा गया है।
हम्म हम्म
तो जो मैंने कहा था वो सच था, लेकिन अब उसमें इनकी लिप्तता तो मैं नहीं बता सकता, ये तो एजेंसीज को करना है।
और उस समय सारी जांच तो उन्हीं की सरकार ने की थी, जांच जो शुरू हुई थी उनकी सरकार में हुई थी जांच की शुरुआत।
हम्म।
तो इसलिए मैं ये मानता हूं कि देखिए, अल्टीमेटली घोटाला मैंने बाहर लाया, उससे स्टेट का फायदा भी हुआ, ये प्रमुखतः मैंने इन पर आरोप लगाया था। अभी तक एजेंसियां इनके ऊपर आरोप सिद्ध नहीं कर पाई।
पर राजनीतिक जवाबदेही भी तो कोई चीज़ है।
हाँ, होती है।
पाँच साल Devendra Fadnavis जी के नेतृत्व में सरकार चली, महाराष्ट्र में जो कुछ अच्छा हुआ, सरकार का फैसला, अधिकारियों का उसको तामील करना, कहा गया कि ये बढ़िया फैसला है देवेंद्र सरकार का, गलत हुआ तो आप पे इल्जाम लगा, तो जवाबदेही तो उस राजनीतिक व्यक्तित्व की है ना।
बिल्कुल नहीं, वो तो होनी चाहिए और वो है भी। यानी मैंने तो इससे पहले स्पष्ट रूप से कहा है कि उसका लीगल इम्प्लीकेशन या लीगल रिस्पॉन्सिबिलिटी कितनी है मुझे मालूम नहीं, पर मॉरल रिस्पॉन्सिबिलिटी तो रहेगी।